हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो आइए बच्चों, आज आप लोगों को पॉलीएम्ब्रियानी और बहुभ्रूणता के बारे में जानना है। निषेचन के बाद जो है भ्रूण का निर्माण होता है, तो हमें जानना है कि भ्रूण का निर्माण किन किन कोशिकाओं से होता है और क्या एक भ्रूण बनता है या अनेक भ्रूण बनते हैं, तो ये आपको जानना है। तो सबसे पहले हमें ये जानना कि बहुभ्रूणता की खोज किस वैज्ञानिक ने किया था। तो बच्चों, बहुभ्रूणता की खोज जो है एंटोनी वान लीवेनहाक नामक वैज्ञानिक ने संतरे में किया था। यानी कि बहुभ्रूणता की खोज, पॉलीएम्ब्रियानी की खोज जो है, पॉलीएम्ब्रियानी की जो डिस्कवरी है वो एंटोनीवान ल्यूवेनहॉक नामक वैज्ञानिक ने सत्रह सौ इक्यानवे, सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में किया था। कहने का मतलब 1791 में जो है, अ, संतरे में जो है बहुभ्रूणता की खोज एंटोनीवान ल्यूवेनहॉक नामक वैज्ञानिक ने किया था। तो ध्यान दीजिएगा, बहुभ्रूणता को मुख्यतया, बहुभ्रूणता के मुख्यतः दो भाग होते हैं। नंबर एक सत्य बहुभ्रूणता और नंबर दो असत्य बहुभ्रूणता। ये प्रश्न कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है कि सत्य बहुभ्रूणता से आप क्या समझते हैं और असत्य बहुभ्रूणता से आप क्या समझते हैं। तो आपको इसका जवाब भी जानना है बच्चों कि सत्य बहुभ्रूणता किसे कहते हैं, असत्य बहुभ्रूणता किसे कहते हैं, बहुभ्रूणता किसे कहते हैं। बात समझ में आई कि नहीं आई? और बहुभ्रूणता के प्रकार को भी हमें अच्छी तरीके से जानना है। तो ध्यान दीजिए बच्चों, सबसे पहले हमें क्या जानना है कि बहुभ्रूणता, बहुभ्रूणता होता आखिर क्या है, बहुभ्रूणता आखिर होता क्या है। तो ध्यान दीजिएगा, आइए चित्र के माध्यम से हम समझने की कोशिश करते हैं। ये, ये जो आपके सामने बना हुआ है, ये कुछ बीजांड की संरचना है। ये किसकी संरचना है? तो बीजांड की संरचना है। तो ध्यान दीजिएगा बच्चों, ये बीजांड की जो है संरचना है। तो एक बीजांड से, एक बीजांड से जब अनेक या बीजांड से अनेक भ्रूणों का निर्माण होता है, बीजांड से एक बीजांड से अनेक भ्रूणों का निर्माण होता है, तो इस प्रक्रिया को हम बहुभ्रूणता कहते हैं। कहने का मतलब यह है बच्चों, ये जो है संरचना जो आपको दिख रही है, ये संरचना किस, किसकी संरचना है बेटा? ये, ये जो संरचना है बीजांड की संरचना है। ये स्ट्रक्चर जो है बीजांड का है और इसमें बताया गया कि बीजांड से अनेक भ्रूणों का निर्माण होता है, तो इस प्रक्रिया को हम बहुभ्रूणता कहते हैं। कहने का मतलब यहाँ पर ये बताया गया कि ये एंटीपोडल सेल है, इनको जो है एंटीपोडल सेल कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? इनको एंटीपोडल सेल, एंटीपोडल सेल कहने का मतलब ये है प्रतिमुख कोशिकाएं कहते हैं। तो प्रतिमुख कोशिकाओं से भी भ्रूण का निर्माण होता है। और यहाँ पर जो ये है आपके सामने, इसको हम बोलते हैं ध्रुवीय केंद्रक। इसको क्या बोलते हैं? ध्रुवीय केंद्रक। और ये हमारा जो होता है, ये हमारा एग सेल होता है। इसको क्या बोलते हैं? एग सेल, अर्थात अंड कोशिका होता है। और ये जो दो हैं इनको हम कहते हैं सहायक कोशिका। तो इन सभी से भ्रूण का निर्माण होता है। तो यहाँ पर इसका थ्योरी क्या बनेगा बेटा, तो ध्यान देना आपको। कहने का मतलब है ए बीजांड से अनेक भ्रूण का निर्माण जब हो जाता है तो इस प्रक्रिया को हम बहुभ्रूणता कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, बीजांड से, बीजांड से, बीजांड से अनेक, बीजांड से अनेक, अनेक भ्रूण का निर्माण। ध्यान देना बेटा, अनेक भ्रूण का निर्माण, अनेक भ्रूण का निर्माण, अनेक भ्रूण का निर्माण होता है। अनेक, एक नहीं, अनेक भ्रूण का निर्माण होता है। बीजांड से अनेक भ्रूण का निर्माण होता है। तो इस प्रक्रिया को हम बहुभ्रूणता अर्थात पॉलीएम्ब्रियानी कहते हैं। अब यहाँ पर बात आती है कि कितने भाग होते हैं, that means कितने पार्ट होते हैं पॉलीएम्ब्रियानी के। तो दो पार्ट होते हैं बेटा, एक ट्रू पॉलीएम्ब्रियानी और दूसरा है फॉल्स पॉलीएम्ब्रियानी। कहने का मतलब सत्य बहुभ्रूणता और असत्य बहुभ्रूणता। तो आइए बच्चों हम जानते हैं कि सत्य बहुभ्रूणता किसे कहते हैं और असत्य बहुभ्रूणता किसे कहते हैं। तो ध्यान देना बेटा, आज की चीज, आज का जितना भी पढ़ा हुआ मैटर है हमें आज ही तैयार करना चाहिए, हमें कल को नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि कल जो है, कल के बारे में जब हम सोचते हैं तो कल हमारा ख़राब हो जाता है। क्यों? मान लीजिए आपका एग्ज़ाम है और कल आप सोच के बैठे कि हमें कल पढ़ना है, तो कल आप बीमार पड़ गए तो वो एग्ज़ाम आपका बेकार चला जाएगा और आपका साल भी बर्बाद हो सकता है। इसलिए हमें जो है आज ही उन चीज़ों को तैयार कर लेना चाहिए, क्योंकि कल जो हम जब जाएँ पढ़ने स्कूल या कोचिंग या कहीं से भी हम पढ़ाई करें तो हमें उसको तुरंत याद करना चाहिए, तुरंत उसकी तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि कोई चीज़ जब ज़्यादा ज़्यादा हो जाती है तो फिर उसको इकट्ठा करने में बहुत परेशानी होती है। इसलिए कहना है बेटा, किसी ने सच कहा है कि जन्म लेना पलना बढ़ना कर्मों में होना अटल, और कोई ना जाने यहाँ पे किसने देखा अपना कल। तो यहाँ पर मैंने क्या बताया आपको कि जो है ये हमारा जो बहुभ्रूणता अर्थात पॉलीएम्ब्रियानी हो चुका है। और फिर यहाँ पर हमें जानना है क्या, इसके जो भाग हैं सत्य बहुभ्रूणता और असत्य बहुभ्रूणता। तो आइए बेटा हम जानते हैं सत्य बहुभ्रूणता क्या होता है। सत्य बहुभ्रूणता कई बार बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। सत्य बहुभ्रूणता, ध्यान दीजिएगा बेटा, सत्य बहुभ्रूणता, सत्य बहुभ्रूणता।
बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, बोर्ड एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, सत्य बहुभ्रूणता। आइए इसको हम जानते हैं कि सत्य बहुभ्रूणता किसे कहते हैं। तो ध्यान दीजिए बेटा, बीजांड में सभी कोशिकाओं से, बीजांड में सभी कोशिकाओं से भ्रूण का जो निर्माण होता है, तो इस प्रक्रिया को हम बहुभ्रूणता कहते हैं। इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं बच्चों? इस प्रक्रिया को जो है बहुभ्रूणता कहते हैं। मैंने क्या बताया आपको कि बीजांड ये किस चीज़ की संरचना है, तो ध्यान दीजिएगा, ये जो संरचना आपके सामने है ये बीजांड की संरचना है। अभी मैंने आपको बताया था ये बीजांड की संरचना है, और ये जो है एंटीपोडल, और ये, ये एग सेल, और ये सहायक, और ये जो हमारा है ये ध्रुवीय केंद्र। तो कहने का मतलब ये है, सत्य बहुभ्रूणता का मीनिंग क्या होता है कि बीजांड से, बीजांड में सभी कोशिकाओं से जो भ्रूण का निर्माण हो रहा है, कहने का मतलब यहाँ से भी भ्रूण का निर्माण होता है, यहाँ एग सेल से भी भ्रूण का निर्माण होता है, सहायक कोशिकाओं से भी भ्रूण का निर्माण हो रहा है, और यहाँ पर एंटीपोडल कोशिकाओं से भी भ्रूण का निर्माण हो रहा है। यानी कि जब निषेचन हो जाता है तो निषेचन होने के बाद में भ्रूण का निर्माण होता है। तो निषेचन होने के बाद में जो भ्रूण का निर्माण हो रहा है, जब सभी कोशिकाओं से भ्रूण का निर्माण हो रहा है, सभी कोशिकाओं से भ्रूण का जो निर्माण हो रहा है, तो इस प्रक्रिया को हम सत्य बहुभ्रूणता कहते हैं। बहुत ही आसान ट्रिक है बेटा। सत्य बहुभ्रूणता का मीनिंग क्या है कि, मीन्स बीजांड में सभी कोशिकाओं से, सभी कोशिकाओं से जो है भ्रूण का, कहने का मतलब यहाँ पर निषेचन हो, यहाँ पर निषेचन हो गया, निषेचन होने के बाद में भ्रूण का निर्माण होता है। तो जो भ्रूण का निर्माण हो रहा है तो सभी कोशिकाओं से हो रहा है, कहने का मतलब सभी कोशिकाओं से मिलकर के भ्रूण का निर्माण हो रहा है। तो जब सभी कोशिकाओं से मिलकर भ्रूण का निर्माण होता है तो इस प्रक्रिया को हम ट्रू, अ, पॉलिनेशन या सत्य बहुभ्रूणता कहते हैं। बहुत इजी है बच्चों, तो ध्यान देना, इसको लिख भी सकते हैं आप प्लीज। अब दूसरा हमें जानना है असत्य बहुभ्रूणता, ये क्या होता है। बहुत ही सरल शब्दों में बताना चाहूँगा आपको। असत्य बहुभ्रूणता ये क्या होता है बेटा? असत्य, असत्य बहुभ्रूणता, असत्य बहुभ्रूणता ये क्या होता है? ध्यान दीजिएगा, असत्य बहुभ्रूणता क्या होता है? जब बीजांड में, यानी कि जब बीजांड से, बीजांड की सभी कोशिकाओं से नहीं बल्कि अलग-अलग कोशिकाओं से, कहने का मतलब ये बीजांड है, ये जो संरचना आपके सामने है ये बीजांड है, इस बीजांड में जो ये कोशिकाएं हैं इन कोशिकाओं के बीजांड के, बीजांड की में जो ये कोशिकाएं हैं, बीजांड की अलग अलग कोशिकाओं से या एक कोशिकाओं, एक कोशिका से जो भ्रूण का निर्माण होता है, तो इस प्रक्रिया को हम असत्य बहुभ्रूणता कहते हैं। कहने का मतलब अलग अलग कोशिकाओं से भ्रूण का जो निर्माण हो रहा है, यहाँ पर जो भ्रूण का निर्माण हो रहा है, यहाँ पर बच्चों जो भ्रूण का निर्माण हो रहा है, अलग अलग कोशिकाओं से यहाँ पर भ्रूण का निर्माण हो रहा है। कहने का मतलब यहाँ पर जो है अलग अलग जो है भ्रूण, यानी अलग अलग जो है भ्रूण, अलग अलग कोशिकाओं से भ्रूण का जो निर्माण हो रहा है, तो इस प्रक्रिया को हम कहते हैं असत्य बहुभ्रूणता। अलग अलग कोशिकाओं से भ्रूण का निर्माण हो रहा हो तो उसे हम क्या कहते हैं? असत्य बहुभ्रूणता। बात समझ में आई कि नहीं आई? तो कई बार ये क्वेश्चन जो है सत्य बहुभ्रूणता और असत्य बहुभ्रूणता में अंतर पूछा गया है, तो ध्यान देना बच्चों। या कभी-कभी पूछते केवल असत्य बहुभ्रूणता किसे कहते हैं, तो असत्य बहुभ्रूणता में आपको सभी कोशिकाओं का नाम नहीं लेना, अर्थात इसमें अलग-अलग कोशिकाओं से जो भ्रूण का निर्माण हो, हो यानी कि अलग-अलग कोशिकाओं से जो भ्रूण का फॉर्मेशन हो रहा है, निर्माण हो रहा है, तो इस प्रक्रिया को हम असत्य बहुभ्रूणता कहते हैं। बात समझ में आई कि नहीं बच्चों? तो ध्यान दीजिएगा। इसके बाद हमें जानना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुभ्रूणता के प्रकार, टाइप्स ऑफ पॉलीएम्ब्रियोनी। बहुभ्रूणता के प्रकार, टाइप्स ऑफ पॉलीएम्ब्रियोनी, ये क्या होता है? तो बच्चों बहुभ्रूणता जो है चार प्रकार का होता है। बहुभ्रूणता कितने प्रकार का होता है? तो बहुभ्रूणता जो है चार प्रकार का होता है। तो नंबर एक, नंबर एक जो है बच्चों सरल बहुभ्रूणता। नंबर एक क्या है? सरल बहुभ्रूणता। नंबर एक जो है बच्चों सरल बहुभ्रूणता, ध्यान दीजिएगा, सरल बहुभ्रूणता। अब दूसरा हमारा क्या है? दूसरा जो है, ये दूसरा जो हमारा है मिश्रित बहुभ्रूणता, मिश्रित बहुभ्रूणता। तो ध्यान देना बेटा, दूसरा हमारा क्या है? मिश्रित बहुभ्रूणता। और तीसरा जो है विदलन बहु-, बहुभ्रूणता, विदलन बहुभ्रूणता। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो विदलन बहुभ्रूणता। और चौथा जो हमारा होगा बेटा वो है अपस्थानिक बहुभ्रूणता, अपस्थानिक। तो ध्यान देना बेटा, अपस्थानिक बहुभ्रूणता, अपस्थानिक बहुभ्रूणता। कहने का मतलब इसको हम कहते हैं सिंपल पॉलीएम्ब्रियानी, और ये, ये जो हमारा होता है मिक्स्ड पॉलीएम्ब्रियानी, और ये हमारा क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियानी, और ये हमारा एडवेंटिव पॉलीएम्ब्रियानी। तो कहने का मतलब बहुत ही आसान है ये, इसको हम आप लोगों को ट्रिक के माध्यम से बताएंगे। कई बार ये परीक्षा में पूछे गए क्वेश्चन। सरल बहुभ्रूणता क्या होता है, मिश्रित बहुभ्रूणता क्या होता है, विदलन बहुभ्रूणता क्या होता है, अर्थात अपस्थानिक बहुभ्रूणता क्या होता है। कई बार क्वेश्चन पूछा गया कि what do mean by simple polyembryony या Difference between mixed and cleavage polyembryony, that means यहाँ पर हमें जानना है कि सरल बहुभ्रूणता किसे कहते हैं। अ, सरल बहुभ्रूणता के बारे में हमें जानना, तो ट्रिक का यहाँ पर हम यूज करना है। ध्यान दीजिएगा बेटा, यहाँ पर है निषेचन के बाद, कहने का मतलब यहाँ पर फर्टिलाइजेशन, निषेचन के बाद ही भ्रूण का निर्माण होता है। तो कहने का मतलब निषेचन के बाद, बिल्कुल ट्रिक के माध्यम से जानना बहुत आसान है। निषेचन के बाद, निषेचन, ध्यान देना भैया, निषेचन के बाद यानी कि फर्टिलाइजेशन के बाद जो है, निषेचन के बाद जो है, निषेचन के बाद यहाँ पर जो है ऊ स्पोर का फॉर्मेशन होता है। किसका निर्माण होता है? ऊ स्पोर का निर्माण होता है। तो ध्यान दीजिएगा, ऊ स्पोर का निर्माण होता है निषेचन के बाद जो है ऊ स्पोर का निर्माण होता है और इसी ऊ स्पोर से जो है भ्रूण का निर्माण हो जाता है। इसी ऊ स्पोर से जो है किसका निर्माण हो जाता है? भ्रूण का निर्माण हो जाता है। तो इस प्रक्रिया को, इस प्रक्रिया को हम सरल बहुभ्रूणता कहते हैं। कहने का मतलब ये है कि जब निषेचन होता है, और ये किसमें, ये, ये किस पौधे की बात कही जा रही है बच्चों, तो सरसों का जो पौधा होता है, अर्थात सरसों का जो फ्लावर होता है, जो पुष्प होता है, तो उस पुष्प में जो है जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है, निषेचन हो जाता है, तो निषेचन के बाद में ऊ स्पोर का निर्माण होता है और इसी ऊ स्पोर से जो है भ्रूण का निर्माण होता है। तो इस प्रक्रिया को हम सरल बहुभ्रूणता कहते हैं। यानी कि ये किसका उदाहरण बेटा, ये सरसों, सरसों के फ्लावर की बात कही जा रही है, अर्थात सरसों के पुष्प की बात कही जा रही है। तो ये हमारा क्या हो गया, सिंपल पॉली एम्ब्रियानी। कहने का मतलब ये क्या है, सिंपल पॉली एम्ब्रियानी। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर क्या मैंने बताया आपको, निषेचन, और निषेचन के बाद यहाँ पर ऊ स्पोर का फॉर्मेशन हुआ और ऊ स्पोर से फिर किसका निर्माण हो रहा है, भ्रूण का निर्माण हो रहा है। तो इस प्रक्रिया को जो है, इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, सरल बहुभ्रूणता, अर्थात सिंपल पॉली एम्ब्रियोनी। अब दूसरा हमें जानना है, तो ध्यान दीजिएगा बेटा, बहुत ही आसान है, दूसरा मैजिक हमें सीखना है, मिश्रित बहुभ्रूणता, अर्थात इसको हम मिक्स्ड पॉलीएम्ब्रियानी भी कहते हैं। कहने का मतलब ये जो हमारा मिक्स्ड पॉलीएम्ब्रियानी है, इसका ट्रिक क्या होगा, मिक्स्ड पॉलीएम्ब्रियानी का ट्रिक क्या होगा, तो ध्यान दीजिएगा बेटा, यहां पर होता क्या है मिक्स्ड पॉलीएम्ब्रियानी में, तो ध्यान दीजिएगा, बहुत ही आसान। ये जो है ये बीजांड की संरचना है, इस संरचना के माध्यम से हमको जानना है, ये बीजांड की संरचना है और यहाँ पर जो है ये एंटीपोडल सेल है। यहाँ पर ये क्या है, एंटीपोडल सेल, that means यहाँ पर ये जो है प्रतिमुख कोशिकाएं, इनको क्या बोलते हैं, इनको कहते हैं प्रतिमुख कोशिकाएं। और यहाँ पर जो ये दो कोशिकाएं हैं इनको, that means जो यहाँ पर ये आपको दिख रहा है, इसे हम कहते हैं क्या, केंद्र, ध्रुवीय केंद्रक। इसको क्या कहते हैं, ध्रुवीय केंद्रक। और यहाँ पे हम बात करें तो एग सेल और ये दो हमारी सहायक कोशिकाएं होती है, अर्थात अंड कोशिका और सहायक कोशिका। तो कहने का मतलब जरा ध्यान दीजिए बेटा, ये मिक्स्ड पॉलीएम्ब्रियानी क्या होता है, यहाँ पर यानी कि मिक्स्ड जो मिश्रित पॉली बहुभ्रूणता होता है, तो मिश्रित बहुभ्रूणता में भ्रूण का निर्माण कहाँ से होता है। तो आइए ध्यान देते हैं बीजांड में, बीजांड इस चित्र के माध्यम से आप समझते हैं बेटा। तो यहाँ पर जो है ये जो आपको नजर आ रहा है antipodal, anti, antipodal cell, antipodal cell, कहने का मतलब जो एंटीपोडल सेल है, ये जो एंटीपोडल सेल है बेटा, इसे हम प्रतिमुख कोशिका भी कहते हैं। प्रतिमुख कोशिका, ध्यान देना, प्रतिमुख कोशिका, एंटीपोडल सेल को हम बोलते हैं प्रतिमुख कोशिका। तो ध्यान दीजिएगा बेटा, जब और ये दो हमारी जो हैं इनको हम कहते हैं सहायक कोशिका, सहायक कोशिका, सहायक कोशिका। तो बेटा इस वीडियो में आपको जो है, आपको इस वीडियो में जो है सहायक कोशिकाओं से भी भ्रूण का निर्माण आपको मिलेगा और यहाँ पर जो है एंटीपोडल अर्थात प्रतिमुख कोशिकाओं से भी भ्रूण का निर्माण होता है। तो बच्चों को समझ में नहीं आता कि किन किन कोशिकाओं से भ्रूण का निर्माण होता है। तो यहाँ पर बच्चों जो भ्रूण का बहुभ्रूणता यानी कि पॉलीएम्ब्रियानी का जो टाइप्स है, that mean जो प्रकार है, इस प्रकार से हमें जानना है कि किन किन कोशिकाओं से मीन्स भ्रूण का निर्माण होता है। तो मैंने आप लोगों को सरल बहुभ्रूणता बताया भी और हमें मिक्स्ड पॉलीएम्ब्रियानी अर्थात मिश्रित बहुभ्रूणता के बारे में जानना है। तो बहुत ही आसान ट्रिक है बेटा, इस ट्रिक को आप देखिए, जानिए, समझिए, बहुत ही आसान है। बस मात्र केवल और केवल इसको हम जो है दो शब्दों में पूर्ण करेंगे, इस मीन्स मिक्स्ड पॉलीएम्ब्रियानी को। तो ध्यान दीजिएगा, जब बीजांड से, that means बीजांड से, बीजांड से एंटीपोडल या प्रतिमुख कोशिका और सहायक कोशिका से जो भ्रूण का निर्माण होता है, इस प्रक्रिया को हम, इस प्रक-, इस प्रक्रिया को हम मिश्रित पॉलीएम्ब्रियानी कहते हैं। कहने का मतलब क्या मैंने आपको बताया, प्रतिमुख कोशिका, प्रतिमुख कोशिका और सहायक कोशिका से जो भ्रूण का निर्माण हो रहा है, प्रतिमुख कोशिका और सहायक कोशिकाओं से जो भ्रूण का निर्माण होता है, तो इस प्रक्रिया को हम मिक्स्ड पॉलीएम्ब्रियानी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? मिक्स्ड पॉलीएम्ब्रियानी। तो कहने का मतलब बहुत ही सरल है, बस केवल और केवल आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। अगला जो हमारा यहाँ पर आ रहा है विदलन, और तीसरा जो हमारा आ रहा है अपस्थानिक। तो कहने का मतलब बच्चों क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियानी और एडवेंटिव पॉलीएम्ब्रियानी के बारे में भी हमें जानना है। तो हमने आपको प्रकार में जो है दो प्रकार बताया मैंने, सरल बहुभ्रूणता और दूसरा मैंने आपको बताया मिश्रित बहुभ्रूणता। तो ध्यान दीजिएगा बेटा, बीजांड में जो है ऊपर जो है ऊपर की ओर बीजांड, बीजांड की जो संरचना है ऊपर जो है मीन्स एंटीपोडल सेल या प्रतिमुख कोशिकाओं का निर्माण होता है। तो प्रतिमुख कोशिकाएं और नीचे की ओर जो सहायक कोशिकाएं अर्थात जो एग सेल के पास होती है सहायक कोशिकाएं, जब इन दोनों कोशिकाओं से भ्रूण का फॉर्मेशन होता है तो उसे हम मिश्रित या मिश्रित या मिक्स्ड पॉलीएम्ब्रियोनी कहते हैं। तो ये जानना बेटा बहुत ज़रूरी है, बिल्कुल ट्रिक के माध्यम से आपको जानना है और आसान आसानी से आप जो है बहुत ही आसान तरीके से इस ट्रिक को जानने के बाद में आप थ्योरी भी लिख सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा बेटा, अगला हमारा क्या आ रहा है, विदलन। अगला क्या आ रहा है, विदलन, यानी कि विदलन बहुभ्रूणता। ये क्या होता है, तो बहुत ही आसान है, आइए इसको भी हम चित्र के माध्यम से समझते हैं। कहने का मतलब है, इसी चित्र से मैं आपको समझा दूंगा इसमें, तो ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर होता क्या है, बहुत ही आसान है। अब हम बात करेंगे मिश्रित बहुभ्रूणता का उदाहरण क्या होगा। तो मिश्रित बहुभ्रूणता का जो उदाहरण होगा एलियम। ध्यान दीजिएगा, एलियम, एलियम ये किस पौधे में होता है, तो ये उदाहरण भी बेटा याद रखना। कहने का मतलब है ये उदाहरण जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जो उदाहरण होते हैं ये इन्हीं से जो है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो क्वेश्चन बनाए जाते हैं, यानी कि कंपटीशन में जो इस तरीके के क्वेश्चन बनाए जाते हैं, तो उदाहरण जानना बहुत ज़रूरी है कि मिश्रित बहुभ्रूणता का उदाहरण क्या है। तो मिश्रित बहुभ्रूणता का उदाहरण एलियम है, और सरल बहुभ्रूणता का उदाहरण मैंने आप लोगों को बताया भी, सरसों का जो पेड़ होता है अर्थात सरसों का जो पुष्प होता है उसमें सरल बहुभ्रूणता होता है। तो ध्यान दीजिएगा बेटा, यहाँ पर हम बात करेंगे विदलन। विदलन हमें समझना है। कहने का मतलब जब जब यहाँ पर निषेचन हो जाता है तो निषेचन के बाद में भैया विदलन की बात करेंगे, निषेचन के बाद में जाइगोट का फॉर्मेशन हो, होता है। किसका? जाइगोट का, अर्थात युग्मनज का निर्माण होता है, युग्मनज का निर्माण होता है। तो ध्यान दीजिएगा भैया, जानना बहुत जरूरी है। कहने का मतलब निषे जब निषेचन के बाद में, निषेचन के बाद में जाइगोट या युग्मनज का निर्माण होता है, और इसी युग्मनज से जब भ्रूण का निर्माण हो जाता है, इसी युग्मनज से जब भ्रूण का निर्माण हो जाता है, तो इसी प्रक्रिया को हम विदलन बहुभ्रूणता कहते हैं। क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियानी या क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियानी या विदलन बहुभ्रूणता कहते हैं। तो बहुत ही आसान है बेटा, कहना क्या है, निषेचन के बाद जब जाइगोट का निर्माण होता और जाइगोट से सीधे भ्रूण का निर्माण हो जाता हो, कहने का मतलब कि निषेचन हुआ, निषेचन के बाद युग्मनज बना, और युग्मनज यानी कि दो युग्मक, एक नर युग्मक एक मादा युग्मक, और नर तथा मादा युग्मक के बाद में नर युग्मक और मादा युग्मक, अब इनमें निषेचन हुआ। निषेचन होने के बाद में यहाँ पर क्या बना, यानी नर और मादा युग्मक के मिलने के बाद में युग्मनज का निर्माण होता है, और जब युग्मनज से सीधे भ्रूण का निर्माण हो जाता है तो इस प्रक्रिया को हम, यानी कि युग्मनज से जो निर्माण होता है भ्रूण का। तो इसी प्रक्रिया को हम विदलन क्लीवेज सॉरी क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियानी या विदलन बहुभ्रूणता कहते हैं। जैसे यहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया होगा कि परागकण आए, परागकण आने के बाद में एक सेल से, यानी कि यहाँ पर एक मादा युग्मक और परागकण का एक नर युग्मक, जब ये दोनों आपस में फ्यूज होते हैं तो उसके बाद में जो प्रक्रिया यानी कि फर्टिलाइजेशन हुआ, निषेचन हुआ, निषेचन होने के बाद में फिर यहाँ पर युग्मनज का फॉर्मेशन हुआ, युग्मनज के फॉर्मेशन के बाद फिर भ्रूण का निर्माण हुआ। तो इस प्रक्रिया को हम विदलन बहुभ्रूणता कहते हैं। बहुत ही आसान शब्दों में बेटा इसको जानना बहुत जरूरी है। तो शॉर्ट ट्रिक से हमें, हमने इसको जो है जानने की कोशिश की है, तो प्लीज़ बेटा इसको आप कॉपी में लिख भी लीजिए। तो अगला सीन हमें क्या जानना है, ध्यान दीजिएगा। लास्ट और आखिरी क्या है, अपस्थानिक बहुभ्रूणता अर्थात एडवेंटिव पॉलीएम्ब्रियानी। ये क्या होता है, अपस्थानिक, अपस्थानिक बहुभ्रूणता। तो ध्यान दीजिएगा, इसी चित्र के माध्यम से मैं आप लोगों को समझाने का प्रयास करूंगा। हाँ, विदलन बहुभ्रूणता का जो उदाहरण होगा वो क्या होगा, एडवेना। ध्यान दीजिएगा, एडवेना, एडवेना निम्फिया, एडवेना निम्फिया। इसके शब्द थोड़े से कठिन है बेटा, निम्फिया, इसको भूलना नहीं आप। एडवेना निम्फिया ये जो होता है, इस पौधे में जो है, इस पौधे में जो है इस तरीके की प्रक्रिया पाई जाती है। एडवेना निम्फिया में कई बार ये जो है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा गया बेटा, एडवेना निम्फिया जो है ये विदलन बहुभ्रूणता का क्या है, उदाहरण है। ये जो है ये किसका उदाहरण है, विदलन बहुभ्रूणता का। तो ध्यान दीजिएगा बेटा, अगला सीन जो है अपस्थानिक बहुभ्रूणता क्या होता है। तो इसी चित्र के माध्यम से हमें जानना है कि अपस्थानिक बहुभ्रूणता होता क्या है। तो आइए ध्यान देते हैं, बहुत ही आसान शब्दों में ध्यान देते, देते हैं बेटा इसको, बहुत ही आसान शब्दों में इसको मैं आप लोगों को बताने का प्रयास करूंगा। ध्यान दीजिएगा, बहुत ही आसान है ये। ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो है मैंने आपको बताया कि ये प्रतिमुख कोशिकाएं होती हैं और ये जो हैं ये ध्रुवीय केंद्रक होते हैं और ये हमारा एग सेल और ये जो दो कोशिकाएं इसके साथ में हैं इन्हें हम कहते हैं सहायक कोशिका। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अपस्थानिक, अपस्थानिक बहुभ्रूणता किसे कहते हैं, तो कहने का मतलब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा भैया, ध्यान दीजिएगा, ये अब इस संरचना में क्या है, इस संरचना को ध्यान देना है बेटा। इस संरचना के से हम जानते हैं यहाँ पर जो है ये जो आपको नजर आ रहा है ये, इसे हम कहते हैं, ये जो सीन है इसे हम कहते हैं क्या, बीजांड काय। इसे हम कहते हैं बीजांड काय। ये जो होता है ये होता है बीजांड काय, बीजांड काय। बीजांड काय के बाद जो ये आपको संरचना दिख रही है, ये इस बीज, ये बीजांड काय के बाद ये जो संरचना आपको दिख रही है इसे हम कहते हैं अध्यावरण, अध्यावरण। तो कहने का मतलब जब बीजांड काय और अध्यावरण से भ्रूण का निर्माण होता है तो उसे हम अपस्थानिक बहुभ्रूणता, उसे हम अपस्थानिक बहुभ्रूणता या एडवेंटिव पॉलीएम्ब्रियोनी कहते हैं। कहने का मतलब मैंने आपको क्या बताया कि बीजांड काय या बीजांड काय, बीजांड काय, ये बीजांड है और ये इसको हम क्या बोलेंगे, ये जो संरचना है इसे हम बोलेंगे बीजांड काय। कहने का मतलब बीजांड काय और अध्यावरण से जो भ्रूण का निर्माण होता है उसे हम अपस्थानिक बहुभ्रूणता कहते हैं। तो आज बच्चों बस इतना ही आप लोगों के लिए, ये चारों प्रकार जो हुए समाप्त हुए। कहने का मतलब ये जानना बेटा बहुत ज़रूरी था, तो संरचना से हमने इस चीज़ को सीखा है और इसे हमें बस केवल और केवल एक बार पुनः जो है ध्यान से देखना होगा इस वीडियो को, निश्चित आप लोगों को समझ में आएगा। तो एक बार पुनः फिर से आप लोग सुन लीजिएगा प्लीज़ इस वीडियो का मैटर। तो है क्या बेटा, यहाँ पर मैंने आप लोगों को पॉलीएम्ब्रियानी के बारे में बताया कि पॉलीएम्ब्रियानी जो होता है इसकी डिस्कवरी, इसकी खोज जो है एंटोनीवान ल्यूवेनहॉक नामक वैज्ञानिक ने 1791 में किया था, दैट मीन्स 1791 में किया था। और बहुभ्रूणता की जो डिस्कवरी है, जो खोज है, वो संतरे में किया था। और मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो बहुभ्रूणता है, बहुभ्रूणता के दो भाग होते हैं। नंबर एक सत्य बहुभ्रूणता और नंबर दो असत्य बहुभ्रूणता। तो सत्य बहुभ्रूणता में मैंने आप लोगों को बताया था कि सत्य बहुभ्रूणता का मीनिंग होता है कि सभी कोशिकाओं से भ्रूण का निर्माण हो रहा है जिसमें वह सत्य बहुभ्रूणता कहलाता है। और असत्य बहुभ्रूणता की बात करें तो असत्य बहुभ्रूणता का मीनिंग होता है कि जिसमें अलग-अलग कोशिकाओं से, बीजांड से अलग, बीजांड में अलग-अलग कोशिकाओं से जो भ्रूण का निर्माण हो रहा है उसे हम असत्य बहुभ्रूणता कहते हैं। हम टाइप्स की बात किए, प्रकार की बात किए तो चार प्रकार के का जो इसका मीन्स चा, चार प्रकार के बहुभ्रूणता होते हैं। पहला मैंने आप लोगों को बताया कि सरल बहुभ्रूणता, दूसरा मैंने आप लोगों को बताया मिश्रित बहुभ्रूणता, तीसरा मैंने आप लोगों को बताया विदलन बहुभ्रूणता और चौथा जो हमारा होता है अपस्थानिक बहुभ्रूणता। तो सबके अलग-अलग उदाहरण हैं, तो ध्यान देना यहाँ पर जो अपस्थानिक बहुभ्रूणता है इसका उदाहरण क्या होगा। तो बच्चों अपस्थानिक बहुभ्रूणता का जो उदाहरण होगा वह होगा क्या, नींबू, संतरा और आम। यानी कि नींबू में, संतरे में और आम में जो है अपस्थानिक बहुभ्रूणता पाया जाता है। यानी कि यहाँ पर जो भ्रूण, भ्रूण का निर्माण हो रहा है तो वह अध्यावरण और, अध्यावरण और अध्यावरण और बीजांड से जो है, बीजांड से भ्रूण का निर्माण हो रहा है, जिसे हमने क्या बताया आप लोगों को, अपस्थानिक बहुभ्रूणता। तो कहने का मतलब बच्चों आपको मेहनत करना पड़ेगा तभी आप लोगों को सफलता मिलेगी। तो कहने का मतलब इस वीडियो को आप जो है एक बार आप लोगों को समझ न, समझ में ना आए तो प्लीज़ इसको दोबारा देखना, निश्चित आप लोगों को समझ में आएगा। तो प्लीज़ बच्चों आज बस इतना ही, और आप लोगों के लिए नए नए ट्रिक के नए नए वीडियो आप लोगों को मिलते रहेंगे। आज बस इतना ही आप लोगों को इसमें जो है पॉलीएम्ब्रियोनी के बारे में। अगला वीडियो आप लोगों को मिलेगा दूसरे लेक्चर में। धन्यवाद।